Hello students, Welcome to Horizon International Academy Drawing Class. मैं हूँ आपका आर्ट इंस्ट्रक्टर सागर, तो चलिए शुरू करते हैं आज की Drawing Class. आज की क्लास में हम Basic Designing कैसे की जाती है, इसके बारे में जानकारी लेंगे. तो देखते हैं इसे कैसे बनाना है. सबसे पहले आपके पेच पे आपको एक Rectangle बनाना है, जिसकी Size होगी, 18 cm Height होगी, और 20 cm Weed होगी. इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें Basic Shapes और Lines का यूज़ करना है. Shapes में आपको 3 Triangles, 2 Squares, 2 Rectangles, 3 Circles और Lines का यूज़ करना है. Lines आप जहाँ पे जरूरत हो वहाँ पे यूज़ कर सकते हो. आप Curve Line, Slanting Line, Standing Line, Sleeping Lines, In Lines का यूज़ कर सकते हो. तो चलिए Start करते हैं. एक चीज़ आपको ध्यान रखनी हैं कि आप आपके Shapes को Angle Change कर सकते हो. उसे उल्टा कर सकते हो, उसके Angle आप Change कर सकते हो. First हम Start करेंगे Triangle से. हमें 3 Triangle Draw करने हैं. Draw करने के लिए हमें Scale का Use नहीं करना है. किसी भी Mechanical Instruments का Use आपको नहीं करना है. Free Hand से आपको करना है. थोड़े दूर-दूर लेने हैं. सभी Same Size में नहीं करने हैं आपको. कोई Triangle बड़ा होगा, कोई छोटा होगा. किस्थ서चा बड़े से में करने हैं. हुआ होगा. अभी आप देख सकते हो कि मैंने तीन ट्रेंगल ड्रॉ किये है और यहाँ पर दो ट्रेंगल एक दूसरे में मिक्स हो गए है जब आपके दो शेप्स एक दूसरे में मिक्स हो और जो तीसरा शेप बने वो ऐसे बने कि जिसके अंदर आप कलर अच्छे से कर सकते हो इतना छोटा गैप आपको नहीं चाहिए इसमें आप अच्छे से कलर नहीं कर सकते जो दो शेप्स को मिला कर तीसरा शेप रेडी हो रहा है आपका वो थोड़ा बड़ा होना चाहिए जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि सरकल और रेक्टेंगल मिक्स होके यह थर्ड शेप बना है उसमें हम अच्छे से कलर कर सकते हैं वैसे ही हर जगा पे आप देख सकते हो थर्ड शेप में कॉम्प्लिकेशन्स नहीं होने चाहिए अब हमें स्क्वेर्स का यूज करना है हमें दो स्क्वेर्स ड्रॉ करना है दो रिक्टेंगल ट्रॉ करने है दो रिक्टेंगल ट्रॉ करना है आप देख सकते हो कि धिरे धिरे हमारा रिक्टेंगल भरने लगा है इन शेप के साथ वो जगा जो है जो स्पेस है वो भरने लगी है अब जहाँ पे स्पेस जादा है वहाँ पे आपको शेप्स फिल अप करने है थ्री सर्कल्स ड्रॉ करेंगे सर्कल ड्रॉ करते वक्त हम ओवल शेप का भी यूज यहाँ पे कर सकते हैं जरूरत के हिसाब से हम हाफ सर्कल भी यूज कर सकते हैं इस तरह से मैंने सारे शेप्स यूज कर लिये हैं अब आपको यूज करनी है लाइन्स लाइन्स कहाँ पे यूज करनी है देखते हैं अभी आप देख सकते हो कि यहाँ से लेके यहाँ तक इस स्पेस को कहाँ पे भी ब्रेक नहीं है देख सकते हो आप कही पे भी ब्रेक नहीं हुई है तो यहाँ पे breaking के लिए हम lines का use करेंगे यह shape अभी अलग हो गया इस line की वज़े से तो जहाँ पे space ज्यादा है वहाँ पे divide करने के लिए हमें lines का use करना है कही पे आप curve line यूज कर सकते हो कही पे आप slanting line यूज कर सकते हो अगर मुझे color देना है, fill up करना है तो मुझे इस space में इतना सारा color fill up करना होगा तो अगर मैं line से break कर देता हूँ उस space को तो मुझे ज्यादा space divide हो जाएगी यहाँ पे भी free space ज्यादा है तो मैं इसे line से divide कर दूँगा तो इस प्रकार हमने हमारे rectangle में shapes के और lines के साथ यह design create किया है अब देखते हैं इसे shading कैसे करना है यह हम pencil shading से इसे complete करने वाले है जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने dark, medium और light shading का use किया है वैसे ही आपको light, medium, dark से यह पूरा complete करना है dark के पास में dark नहीं आएगा, light के पास light नहीं आएगा तो यह चीज आपको ध्यान में रखनी है shading करते वक्त आपको direction का ध्यान रखना है एकी direction में हो light, medium, dark हमें clearly पता चलने चाहिए border के बाहर बिल्कुल नहीं जाना चाहिए आपका design पूरा होने के बाद कुछ ऐसे लगना चाहिए थैंक्स वर वचिंग